आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है गुजरात में आई हुई है और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको एवरी डे government job से रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे वैकेंसीज़। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वैकेंसी जो है गुजरात लोक रक्षक रिक्रूटमेंट बोर्ड डिपार्टमेंट में आई हुई है। और टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो 10,459 वैकेंसीज हैं और आपका जो है कांस्टेबल का पोस्ट होगा। और यहाँ पे जो है जॉब लोकेशन की बात करें तो गुजरात में आपका जो है जॉब लोकेशन होगा और ऑनलाइन मोड आपको फॉर्म फिल करना है। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट दिया हुआ है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो ten plus two student form fill कर सकते हैं। और यहाँ पे एज की बात करें तो 18 से 33 ईयर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो फर्स्ट फेज में आपका रिटन एग्जाम होगा, सेकंड फेज में फिजिकल टेस्ट होगा और सेकंड सॉरी थर्ड फेज में आपका जो है यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है यहाँ पे अनआर्म्ड पुलिस में जो है मेल के लिए 3492 वैकेंसीज हैं और फीमेल के लिए 1720 वैकेंसीज हैं, राइट। टोटल आपका जो है 5212 वैकेंसीज हैं। और यहाँ पे आर्म्ड पुलिस में देखें तो आपका जो है यहाँ पे मेल के लिए 534 वैकेंसीज हैं और फीमेल के लिए 263 वैकेंसीज हैं। टोटल 797 वैकेंसीज हैं। और सीआरपीएफ में देखें तो यहाँ पे मेल के लिए four hundred, sorry, forty four hundred fifty vacancies हैं और फीमेल के लिए कोई भी यहाँ पे वैकेंसीज नहीं है। और टोटल वैकेंसी की बात करें मेल एंड फीमेल और सभी प्रोफाइल को ऐड करके तो ten thousand four hundred fifty nine vacancies हैं। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे एप्लीकेशन फ़ी, तो जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन होगा। अदरवाइज जितने भी कैटेगरी हैं सभी के लिए कोई भी फ़ी नहीं होगा, वो फ्री में फॉर्म फिल कर सकते हैं। और पेमेंट आपको जो है यहाँ पे debit card, credit card, net banking और ई चालान के माध्यम से करना है। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे हाइट, राइट। तो आपका जो है यहाँ पे हाइट देखें general, S E B C E और E W S S C category के लिए, तो यहाँ पे जो है हाइट जो है आपका मेल के लिए 165 यहाँ पे सेंटीमीटर होना चाहिए मिनिमम, और फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर। और चेस्ट की बात करें तो यहाँ पे 79 आपका जो है विदाउट एक्सपेंशन होना चाहिए। और यहाँ पे वेट आपका जो है मेल के लिए 50 और फीमेल के लिए 40 केजी होना चाहिए। और यहाँ पे एसटी कैटेगरी के लिए देख लेंगे, इसमें कुछ छूट है एसटी वाले के लिए।
तो यहाँ पे मेल के लिए देखें तो 162 आपका जो है सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर। और आपका जो है चेस्ट सेम होगा और यहाँ पे वेट भी सेम है। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है एग्ज़ाम कैसे होने वाला है। तो रिटन एग्ज़ाम होगा जो दो घंटे का होगा और हंड्रेड नंबर का होगा, राइट। और यहाँ पे जो है आपका नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो होगा वो यहाँ पे आप देख सकते हो, नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आपका हंड्रेड होगा। और यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है सैलरी, तो सैलरी अच्छी खासी है, आप यहाँ पे देख सकते हो nineteen thousand nine hundred fifty rupees plus में अदर अलाउंसेस भी आपको मिलेंगे। और यहाँ पे फाइनली हम लोग देख लेंगे आपको फॉर्म फिल करना कैसे है। तो आपको जो है यहाँ पे इस वेबसाइट पे जाके फॉर्म फिल करना है। और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, राइट। और यहाँ पे दिया हुआ है कि स्टेप वाइज की फॉर्म फिल कैसे करना है, आप इसको जो है आप फॉलो करते हुए इजीली फॉर्म फिल कर लोगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, राइट। तो thank you for watching this video.